पेड़ की पुकार कविता की व्याख्या। चार, शाखाएँ आंधी तूफानों में टूटी। ठूंठ आँख में अब मत डालो। रो रोकर पुकार रहा हूँ। हमें जमी से मत उखाड़ो। हम ही कराते सब प्राणी को अमृत का रसपान। हम ही से बनती कितनी औषधि। नई पनपती जान। संदर्भ उपरोक्त पंक्तियाँ शंभुनाथ सिंह की बेहद चर्चित कविता पेड़ की पुकार से उद्धृत की गई है। इस कविता में पेड़ की बेबसी को बेहद मार्मिक ढंग से प्रस्तुत किया गया है। व्याख्या, हमारी शाखाएँ आधी तूफान में टूट जाती है, फिर भी हम जीवित रहते हैं। ठूंठ बनकर हम जीवित रहते हैं, लेकिन तुम ठूंठ पर नजरें गड़ाए रखते हो। हमारी पुकार सुन लो हे मनुष्य, हमारे साथ इतनी निर्दयता मत दिखाओ। हमें जमीन से उखाड़कर हमारे प्राण न लो। तुम्हें तो मालूम ही होगा कि हम पेड़ों के कारण संसार के सभी प्राणी अमृत का रसपान करते हैं। हम ही से रसीले और मीठे फलों का भोग करते हो। हम नहीं रहे तो तुम्हें फल कौन देगा? उन फलों में तुम्हारे लिए कितनी जीवनी शक्ति होती है। तुम्हारे लिए वे फल अमृत के समान होते हैं और हमसे तुम्हारे लिए न जाने कितनी औषधियां तैयार होती हैं। हम तुम्हारे लिए रक्षक की तरह हैं। उन औषधियों का सेवन कर बीमार से बीमार मनुष्य में नई जान आ जाती है। वह पुनः जीवित हो उठता है और दूसरी तरफ तुम हमारे प्रति संवेदनहीन हो रहे हो। हमें जमीन से उखाड़कर हमारे प्राण ले लेते हो। विशेष एक, टूट बनकर जीवित रहते हैं क्योंकि जड़ से नहीं उखड़ते हैं। भले ही शाखाएँ टूट जाती है फिर भी हम अपने प्राण को नहीं त्यागते हैं। दो, पेड़ तरह तरह से अपनी उपयोगिता को रेखांकित करने का प्रयास कर रहा है। तीन, मनुष्यों को इतना कुछ देने के बावजूद उससे अपने प्राणों की रक्षा के लिए गुहार लगा रहा है। चार, मनुष्यों के लिए पेड़ का होना कितना आवश्यक है, इस प्रसंग से अभिव्यक्त हो रहा है।